नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सबों का एक बार फिर से आपके अपनी YouTube channel Ramgarh Educare में। साथियों, jharkhand में जितने भी गवर्नमेंट बीएड कॉलेज हैं उनका एक सेपरेट video हमारे चैनल पर बना हुआ है। सेमी गवर्नमेंट कॉलेज के लिए और प्राइवेट कॉलेजों के लिए सेपरेट वीडियोज़ बने हुए हैं यूनिवर्सिटी वाइज। दोस्तों, किस कॉलेज में कितना फ़ी है, कहाँ पर कौन कॉलेज है, सारी डिटेल में वीडियोज़ बनी हुई हैं। तो आपको सेपरेट प्लेलिस्ट मिल जाएगा हमारे यूट्यूब चैनल पर। उसके बाद में पीडीएफ जो है कॉलेजों का लिस्ट वो Telegram में शेयर किया गया है। फिर भी आप लोग पूछ रहे थे कि इस बार गवर्नमेंट कॉलेज के लिए कितने marks लाने होंगे, सेमी गवर्नमेंट के लिए कितने लाने होंगे, प्राइवेट के लिए कितने लाने होंगे। प्राइवेट वालों के लिए टेंशन नहीं लेना है बिल्कुल। प्राइवेट में एडमिशन लेना तो सिर्फ आप लोग पैसा तैयार रखिएगा, रुपया पैसा, ठीक है। तो इसमें कोई भी टेंशन नहीं लेना है। प्राइवेट में काफ़ी ईजिली आपका marks अगर बहुत कम भी है तो एडमिशन हो जाएगा। यहाँ पर बात करेंगे गवर्नमेंट कॉलेजों में कितने marks लाने होंगे। इससे पहले दोस्तों कुछ चीज़ें जो हैं समझनी होंगी। टोटल जो सीट हैं हमारे तेरह हज़ार दो सौ नब्बे सीट हैं, तेरह हज़ार दो सौ नब्बे सीट है दोस्तों। इसमें से जो है सीटें रिजर्व रहती हैं। फोर्टी परसेंट सीट जो रहता है ओपन के लिए रहता है और ई डब्ल्यू एस के लिए रहता है टेन परसेंट, वहीं एस सी के लिए दस परसेंट सीट रहता है, एस टी के लिए छब्बीस परसेंट और बी सी वन के लिए आठ परसेंट दोस्तों और बी सी टू के लिए छः परसेंट सीट रहता है। तो यहाँ पर कैटेगरी जो है काफ़ी ज़्यादा मैटर करता है और नामांकन के टाइम में, काउंसलिंग के टाइम में, और C M L rank, category rank दोनों यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा डिपेंड करता है। तो यहाँ पर टोटल जो सीट होते हैं दोस्तों ओपन में या जनरल के हैं तो इनके लिए पाँच हज़ार दो सौ छियानवे सीट होते हैं। वहीं ई डब्ल्यू एस के लिए दोस्तों टोटल सीट जो होते हैं तेरह सौ चौबीस होते हैं। एस सी कैटेगरी में जो टोटल सीट होते हैं तेरह सौ चौबीस होते हैं और एस टी में दोस्तों एस टी में टोटल जो सीट होते हैं चौंतीस सौ तैंतालीस होते हैं और बी सी वन में दोस्तों बी सी वन में एक हज़ार उनसठ सीट और बी सी टू में सात सौ चौरानवे सीट, ठीक है। तो ये जो है सीट्स हैं आपका दो तरह का यहाँ पर रैंक बनता है। एक तो बनता है सी एम एल रैंक और दूसरा बनता है आपका category rank. C M L rank में सभी कैटेगरी के लोगों को उनके marks जो आएंगे, उनके जो नंबर मिलेगा एग्ज़ाम के बाद में, तो उनके marks के अकॉर्डिंग सभी कैटेगरीज को यहाँ वन टू थ्री इस तरह से रैंकिंग दिया जाता है उनके marks के अकॉर्डिंग। ये बनता है C M L rank. Category rank में सबके सेपरेट कैटेगरी बनाए जाते हैं, सेपरेट कैटेगरी बनाए जाते हैं। ई डब्ल्यू एस का अलग, एस टी का अलग, जनरल का अलग, ओ बी सी का अलग। और आपकी कैटेगरी में मान के चलिए आप एस टी हैं तो आपके कैटेगरी में जितने स्टूडेंट हैं उनके marks के अकॉर्डिंग यहाँ पर आपको रैंक दिया जाएगा। ई डब्ल्यू एस के लिए अलग rank, O B C one two के लिए अलग रैंक, तो इस तरह से कैटेगरी रैंक बनता है। तो काउंसलिंग के टाइम में ये जो है काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट करता है।
तो एक जो जनरल आइडिया होता है वो मैं शेयर करूंगा कि कितने marks लाने हो सकते हैं आपको। और इससे पहले मैं गवर्नमेंट कॉलेजों के बारे में थोड़ा सा आपको बता दूं। आपको पता है चार गवर्नमेंट बीएड कॉलेज हैं। सबसे पहले तो विनोबा भावे यूनिवर्सिटी के अंतर्गत में है government government teacher training college Hazaribagh, सौ सीट हैं इसमें, गर्ल्स के लिए गर्ल्स के लिए हॉस्टल है, ठीक है। और दूसरा जो है महिला गवर्नमेंट कॉलेज, ठीक है, महिला गवर्नमेंट टीचर ट्रेनिंग कॉलेज, ये रांची में है। तीसरा जो है आपका government teachers training college Ranchi, और महिला वाला जो है ये दोस्तों महिला गवर्नमेंट टीचर ट्रेनिंग रांची में, ये बरियातू में है और ये सिर्फ फीमेल के लिए है, महिला के लिए है। और गवर्नमेंट टीचर ट्रेनिंग कॉलेज और एक ये रांची जो है इसमें बॉयज़ गर्ल्स दोनों के लिए है, हजारीबाग वाला में भी बॉयज़ गर्ल दोनों के लिए है। चौथा जो आता है आपका सिद्धू कान्हू मुर्मू यूनिवर्सिटी के अंतर्गत आता है, जो कि आपका देवघर में है, ठीक है। Government teacher training college teacher training college Deoghar, तो सभी में सौ सीट। टोटल यहाँ पर गवर्नमेंट सीटों की बात करें तो चार सौ सीट, जिसमें से सौ सीट जो हैं अकेले इधर फीमेल के लिए है। तो बॉयज़ के लिए यहाँ पर तीन सौ सीटों पे फाइट करना होगा और गर्ल्स के लिए चार सौ सीटों पर फाइट करना है। तो यहाँ पर फ़ी की मैं बात करूँ तो फ़ी जो है दोस्तों सभी गवर्नमेंट कॉलेजों में पच्चीस से तीस हज़ार तक आपका दो साल का टोटल फ़ी लगेगा। इसमें से आपको स्कॉलरशिप जो है अड़तीस से चालीस हज़ार के आसपास स्कॉलरशिप मिल जाएगा। तो जितना आपका खर्चा होता है दो साल में, उससे ज़्यादा आपको स्कॉलरशिप मिल जाता है। इसीलिए स्कॉलरशिप जो है यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा मायने रखता है। लेकिन फिर भी बहुत सारे लोगों को गवर्नमेंट कॉलेज मिलने के बावजूद भी एडमिशन नहीं लेते हैं। रीज़न होता है क्योंकि उनका जो सिटी होता है बहुत दूर होता है, डिस्टेंस में होता है। हज़ारीबाग वाले को मिलेगा अगर देवघर में एडमिशन तो वहाँ जाके रहेगा, तो वहाँ पर उसको रहना खाना आना जाना का तो एक्स्ट्रा खर्च तो लग ही जाएगा। इसीलिए मैक्सिमम जो लोग होते हैं अपने जो लोकेलिटी होती है, अपने घर के आसपास होते हैं, उनमें प्रीफर करते हैं ताकि आने जाने में सुविधा हो। तो यहाँ पर देखिए marks कितने लाने हो सकते हैं। देखिए ये जो मैं दिखा रहा हूँ रिज़ल्ट, ये पिछले बार का रिज़ल्ट है। जो टॉपर था, ठीक है, सेवेंटी सिक्स marks थे। उसके बाद देखिए किस तरह से marks जो है डाउन हो रहा है। इधर देखिए सी एम एल रैंक यहाँ one two three four five बढ़ते जा रहा है। इधर कैटेगरी रैंक अलग से मिल रहा है, कैटेगरी रैंक अलग से मिल रहा है, one two one two three three, ये कैटेगरी रैंक अलग से यहाँ पर बनता है। तो देखिए नीचे आइएगा तो नीचे जो है marks काफ़ी तेज़ी से कम हुए हैं। अगर यहाँ पर मैं स्क्रॉल करूँ और नीचे जाऊँ देखिए चार सौ अगर सी एम एल तक आते हैं यहाँ पर चार सौ तक, तो चार सौ में देखिए यहाँ जो टोटल marks है वो इकसठ है, ठीक है। और ये जनरल के लिए है, सी एम एल के लिए है, कॉमन मेरिट के लिए है। लेकिन यहाँ पर कैटेगरी वाइज अगर देखेंगे तो और भी ज़्यादा वेरी करेगा कैटेगरी। देखिए इधर, चलिए, तो इससे बहुत कुछ आइडिया लग जाता है और जो भी आइडिया कंक्लूजन निकलता है मैं आपको यहाँ पर शेयर कर देता हूँ। अगर आप जनरल कैटेगरी से हैं दोस्तों, जनरल कैटेगरी से हैं तो आपको गवर्नमेंट कॉलेज पाने के लिए एटलीस्ट कम से कम आपका सी एम एल रैंक जो होना चाहिए, सी एम एल रैंक कम से कम आपका पाँच सौ के नीचे होना चाहिए, पाँच सौ से छह सौ के नीचे, ठीक है। और ये वेरी भी कर सकता है। अब कितने लोग आप जिस कॉलेज में आवेदन किए हो नामांकन के लिए, काउंसलिंग के लिए, वहाँ आपके कैटेगरी के कितने लोग आवेदन किए हैं ये भी मायने रखता है, क्योंकि आपके कैटेगरी के अकॉर्डिंग वहाँ पर मेरिट बनेगा। तो ये वेरी भी कर सकता है, आठ सौ तक जा सकता है, यानी कि एक हज़ार मान के चलिए, एक हज़ार है तब तो चांस है जनरल वालों का। ओ बी सी वालों के लिए भी उतना ही बोलेंगे, ओ बी सी वालों का भी आठ सौ नौ सौ तक अगर रैंक है सी एम एल रैंक, और marks की बात करें इनका साठ marks तक है, अगर साठ प्लस है तो गवर्नमेंट का पूरा चांस है। और एस टी एस सी की बात करें तो इनमें दोस्तों इनका अगर पंद्रह सौ से दो हज़ार भी रैंक है, पंद्रह सौ से दो हज़ार भी रैंक है और marks की बात करें अगर पचास प्लस marks है तो पूरा चांस है कि इनको गवर्नमेंट मिल जाएगा। ई डब्ल्यू एस के लिए भी दोस्तों, ई डब्ल्यू एस के लिए भी पचास पचपन marks plus हैं तो गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा। तो इस तरह से आपको समझ में आ गया होगा कितने रैंक लाने होंगे और कितना कंपटीशन है गवर्नमेंट कॉलेज को पाने के लिए। और फिर भी अगर कोई चीज़ अगर समझ में नहीं आ रहा है, कन्फ्यूज़न है, डाउट हो रहा है दोस्तों, तो आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछ सकते हैं, डाउट क्लियर कर देंगे और आगे सेमी गवर्नमेंट कॉलेजों के बारे में भी आपको बता देंगे। चलिए ठीक है, मिलेंगे अगले video में। धन्यवाद साथियों।